Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे बड़े ही कॉमन चीज़ post operative care after the nose surgery. क्या है केयर की ज़रूरत है, क्या प्रिकॉशंस हैं, क्या परहेज हैं, क्या सावधानियां हैं। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना और दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। दोस्तों, जैसे बॉडी में कोई भी सर्जरी है, उस सर्जरी के बाद अपना एक केयर होता है, उसकी एक सावधानी होती है, उसका एक प्रिकॉशंस होती हैं। ऐसे ही Nose Surgery के बाद भी जो है काफ़ी सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले जो Nose Surgery है, Nose Surgery के बाद में सबसे पहले आपको ये जान लेना होता है डॉक्टर से कि मेरे को सर्जरी के बाद में कितने दिन हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है। दोस्तों, फर्स्ट जब सर्जरी है, Nose Surgery इटसेल्फ आपकी जो है करीब, अगर आपकी नाक की सर्जरी सेप्टोप्लास्टी की है, यानी आपकी जो है डेविएटेड नेजल सेप्टम की सर्जरी है, तो करीब अमूमन डेढ़ से दो घंटे की सर्जरी होती है। अगर आपको सेप्टोराइनोप्लास्टी है, उसमें आपको चार से पाँच घंटे भी लग सकते हैं। अमूमन जो है चार घंटे के आसपास Rhinoplasty में लगते हैं। दोस्तों, जब सर्जरी होके जब पेशेंट जो है वार्ड में आता है, उसके बाद उसको करीब जो है तीन घंटे बाद उसको ओरल अलाउ कर दिया जाता है, लिक्विड उसको दिया जाता है। एंड पेशेंट्स को है वो एक दिन जो है हॉस्पिटलाइजेशन रहना मैंडेटरी होता है। दोस्तों, सर्जरी के बाद में नाक के अंदर दोनों तरफ जो अपन ने वर्क किया है, उसके लिए जो एक पैकिंग लगाते हैं, जो मेरोसिल्स लगाते हैं, उस पैकिंग को 24 आवर्स जो है पेशेंट्स को रिमूव किया जाता है। लाइक जैसे अगर मंडे को दोपहर में किसी को सर्जरी होती है तो ट्यूसडे को हॉस्पिटल में रह के और वेनसडे को मॉर्निंग में वो उसकी पैक निकाल के पेशेंट जब डिस्चार्ज किया जाता है। नेक्स्ट, डिस्चार्ज के बाद में दोस्तों पेशेंट्स को कुछ परहेज और कुछ सावधानियां हैं। फर्स्ट जो है नोज की केयर। नोज की केयर में क्या है, फर्स्ट आपको जो आपको डॉक्टर ने मेडिकेशंस दी हैं उसका आपको बराबर फॉलो करना है। बहुत बार दोस्तों जो सर्जरी के बाद को दवाई दी गई है उससे कोई आपको रिएक्शंस, उससे कोई आपको लूज मोशंस, उसको कोई कोई भी whatever you have the problem, then you consult to given your helpline contact number. आपको अपनी मर्जी से वो दवा बंद नहीं करनी है। डॉक्टर की उचित सलाह के बाद वो जो दवा है उसको रिप्लेस करना, उसको चेंज करना, बट उसको स्टॉप नहीं करना है। सबसे इम्पोर्टेंट बात। सेकेंड इम्पोर्टेंट थिंग, जो नोज़ की पार्टिकुलरली केयर है, नोज़ की जो है इंटीरियर है और एक्सटर्नल दोनों केयर हैं। इंटीरियर केयर में क्या है दोस्तों, जब नोज़ की सर्जरी होती है तो नोज़ के अंदर क्या है क्रस्ट बनते हैं, खरोंट बनते हैं, एक बार नोज़ क्या है ब्लॉक होता है, इसलिए इसकी जो नोज़ है इसको क्लीन करने के लिए डॉक्टर आपको एक, एक वॉश के लिए एक पाउडर दिया जाता है जिसको एल्केलाइन नेजल वॉश बोलते हैं। प्रिपेयर्ड एक पाउडर होता है, जिस पाउडर को है उसका एक सैसे जो है वो एक चौथाई ग्लास में मिला के और उसका जो पानी है उस पानी को उसके साथ एक प्लास्टिक का कंटेनर होता है, उस नोजल से उसको नोज में चलाना होता है और दोनों तरफ चला के नोज को क्रस्ट लाइक ऐसे नोज को आपको क्लीन करना होता है। लास्ट में जो डिकंजेस्टेंट ड्रॉप आपको डाला जाता है। तो ये जो नोज़ का क्लीनिंग है दो या तीन दिन के बाद आपको स्टार्ट करना होता है। नोज़ का क्लीनिंग आपको रेगुलर करना है, दिन में दो बार भी कर सकते हो, आप अच्छे से करते हो तो दिन में एक बार भी कर सकते हो। सो, दोस्तों नोज़ क्लीनिंग से आपके नोज़ के अंदर क्रस्ट जो है और खरोंच नहीं बनेंगे। दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग बहुत बार एक बार देखने को मिलता है कि जब नोज़ क्लीनिंग की जाती है, नोज़ की क्लीनिंग के दौरान नोज़ में कई बार हल्का फुल्का क्लोटेड ब्लड या हल्का फुल्का जो है ब्लीडिंग भी हो जाती है। बट ऐसा जब होता है तो बहुत ज़्यादा पैनिक नहीं होना चाहिए, टेंशन नहीं करना चाहिए। अगर आपको ऐसा कुछ हो रहा है तो आप एक दिन के लिए नोज़ का जो क्लीनिंग है वो आप स्टॉप कर सकते हैं, क्योंकि ये एक कॉमन चीज़ है। जब कोई क्रस्ट उतरता है, जब कोई नाक के अंदर खरोंच उतरता है तो ब्लीडिंग होना कई बार स्वाभाविक है, उसके लिए बहुत ज़्यादा चिंतित नहीं करना। दोस्तों अगर आपके नोज़ पे सेप्टोप्लास्टी की जगह सेप्टोराइनोप्लास्टी यानी नोज़ का जो है reshape and resize of the surgery भी हुआ है, उसके लिए थोड़ा सा आपको और बेटर केयर की ज़रूरत होती है, क्योंकि सर्जरी के बाद नाक के ऊपर एक छोटा प्लास्टर लगाया जाता है। तो जो ये प्लास्टर लगाया जाता है ये टेन डेज़ तक रहता है। टेन डेज़ पहले इसको नहीं निकालना होता। टेन डेज़ के बाद ये जो प्लास्टर है ये हटाया जाता है। दोस्तों ये जो प्लास्टर है ये तीन या चार दिन के बाद जो अपना प्लास्टर जो है पीओपी जो लगाते हैं वो ड्राई होता है, नीचे स्वेलिंग कम होती है तो प्लास्टर ज़रा सा ढीला होता है, उसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। सर्जरी के बाद आइज़ के आसपास यहाँ पे कई बार रेडनेस या ब्लैक स्पॉट या स्वेलिंग होती है, उसके लिए अपने को घबराने की ज़रूरत नहीं होती है, वो ऑटोमेटिकली सबसाइड हो जाती है। दोस्तों अगर आपका सेप्टोराइनोप्लास्टी है तो नोज़ के ऊपर एक छोटा सा यहाँ पे इंसिजन होता है, उसके लिए एक सिंपल वैसलीन या नियोस्प्रिन ऑइंटमेंट फिंगर पे आप हैंड वॉश करके यहाँ पे भी लगा सकते हो इंसिजन लाइन पे, जिससे बेटर हीलिंग अपने को हो सकती है। आ, दोस्तों सर्जरी के बाद के अंदर जो है सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है खान पान का, जो कॉमनली जो है पेशेंट हमेशा पूछता रहता है। दोस्तों जो सर्जरी के सेकंड और थर्ड डे शुरू के तीन चार दिन है, आपको थोड़ा सा लिक्विड डाइट्स ज़्यादा लेनी होती है, जिसको चबाने के अंदर जो है अपने को इतनी ज़रूरत नहीं पड़े। उसके बाद में धीरे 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 जो सॉफ्ट चीज़ें हैं वो अपने को लेना है एंड अल्टीमेटली लेटर खान पान में सब कुछ खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड वो आपको नहीं लेना है और नॉनवेज है जिसको काटना चबाना जैसे मटन है वो आपको थोड़े दिन नहीं लेना है। बाकी उसके बाद रूटीन सब खा सकते हो। बहुत बार दोस्तों पेशेंट जो है बिस्किट और मिल दूध ही छः सात दिन तक लेता रहता है, क्योंकि एक अच्छे जो है ए, ए, सारे न्यूट्रिएंट्स के लिए एक एक बैलेंस डाइट की ज़रूरत होती है जिससे हीलिंग अपनी फास्ट हो।
दोस्तों, लोगों में एक बहुत बड़ा मिथ होता है कि सर्जरी के बाद खट्टा नहीं खाना चाहिए, ऐसा नहीं है। सर्जरी के बाद आप खट्टा खा सकते हैं, आप छाछ ले सकते हैं, आप मिल्क ले सकते हैं, आप सब कुछ ले सकते हैं जिससे अपनी हीलिंग अच्छी हो। दोस्तों, सर्जरी के बाद क्या नहीं करना चाहिए? दोस्तों, सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है सर्जरी के बाद में स्मोकिंग, सर्जरी के बाद में अल्कोहल, ये दोनों चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए बिकॉज़ स्मोकिंग और जो अल्कोहल है, ये जो दोनों हैं अपने टिश्यू की जो हीलिंग है, जो अपने घाव की जो भरने की कैपेसिटी है, उसको डिक्रीज कर देते हैं। इसलिए दोस्तों, जो है अच्छे ऑपरेशन के बाद में भी क्या होता है कि जो है पेशेंट केयर अगर अच्छी नहीं होती तो बहुत बार देखने को मिलता है कि जो जहाँ पे आठ या दस दिन के अंदर जो पेशेंट जो है वो बिल्कुल कम्प्लीटली हील हो रहा था, उसमें पंद्रह दिन लग जाते हैं। अब इसके लिए आपको जो भी डॉक्टर ने आपको सावधानी बताई, जो भी आपको जो केयर बताया, वो सारी चीज़ें सर्जरी से पहले अपने डॉक्टर से अच्छे से कंसल्ट कर लेना चाहिए कि मेरे को जो है वो क्या-क्या सावधानी रखनी है और कितने दिन बाद मेरे को काम पे जा सकता हूँ। दोस्तों, अगर आपकी जो है ईयर Nose Surgery है जिसमें ओनली अंदर का वर्क हुआ है तो आप सेवन डेज़ के बाद जो है नॉर्मल अपने काम पे जा सकते हैं, क्योंकि उसमें कहीं कोई बाहर से कुछ विजिबल नहीं होता। बट अगर आपकी Rhinoplasty है तो उसमें आपको करीब टेन डेज़ तक जो है वो प्लास्टर होता है। जब प्लास्टर उतारते हैं उसके बाद आप रूटीन कामकाज पे जा सकते हो। सो, दोस्तों, these are the important post operative care. क्या परहेज, सावधानियाँ, खान पान regarding Nose Surgery. So I hope these all information is useful for you, and um, just to create awareness in the society, you can share this information to your uh, family, friends and uh, other persons. Thank you.